हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो खेला जाएगा बमौत वर्सेस आर्सेनल के बीच। मैच का वेन्यू होगा बमौत, किक ऑफ होगा रात में 10 पीएम पे। तो बात की जाए आर्सेनल की, आर्सेनल को top four five Premier League clubs में काउंट किया जाता है और हर सीजन ये लगभग टॉप फाइव सिक्स में फिनिश करता है। इस सीजन जो इनकी स्क्वाड क्वालिटी है और ज़्यादा इंप्रूव हो गई है, कुछ अच्छे न्यू प्लेयर्स हैं, गेब्रियल हिसूस, जिनचेंको, वियरा। तो ओवरऑल अब इस सीजन ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कहीं ना कहीं आपको आर्सेनल टाइटल रेस में भी दिखाई दे सकता है। इनका मैच एक न्यूली प्रमोटेड बमौत टीम से, जिनसे कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, एक न्यूली प्रमोटेड टीम है, तो ओवरऑल बमौत से ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं किया। तो इस मैच में आर्सेनल एक क्लियर कट फेवरेट होने वाली है मैच को विन करने के लिए। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, इस मैच की जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो लाइनअप आने के बाद आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो मेरे Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस में इसी Telegram Channel में कवर करता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोनों टीम्स की सीजन की शुरुआत अभी तक कैसी रही है। तो बमौत और आर्सेनल दोनों ही क्लब्स ने अभी तक दो दो मैचेस इस न्यू सीजन में खेल लिए हैं। आर्सेनल अपने दोनों ही मैचेस जीत के यहाँ पे आई है। पहले मैच में उन्होंने टू नील के मार्जिन से अवे जाके क्रिस्टल पैलेस को हराया था। मार्टिनेली का गोल था, एक ओन गोल था और जिनचेंको ने यहाँ पे असिस्ट किया था। उसके बाद जो इसके बाद अपने घर में आर्सेनल ने सेकंड मैच खेला है उसमें उन्होंने फोर टू के मार्जिन से लेस्टर को हराया। गेब्रियल हिसूस उनकी न्यू साइनिंग के दो गोल है, मार्टिनेली और झाका का गोल था, हिसूस के दो असिस्ट भी थे और झाका ने असिस्ट भी प्रोवाइड किया था। तो आर्सेनल अपने दोनों मैचेस जीती है। बमौत सरप्राइजिंगली अपने सीजन का पहला मैच जीत गए अपने घर में, उन्होंने टू नील से एस्टन विला को हरा दिया था। लमा और मोर ने स्कोर किया था, लॉयड केली का असिस्ट आया था। लेकिन जो लास्ट मैच हुआ उसमें बमौत को एक टॉप मैनचेस्टर सिटी साइड ने फोर नील के मार्जिन से थ्रैश कर दिया। तो ये दोनों टीम्स के स्टार्टिंग दो मैचेस के मैंने आपको रिजल्ट दिखा दिए। बाकी मैंने बता दिया आर्सेनल यहाँ पे एक क्लियर कट फेवरेट टीम है, तो स्मॉल लीग में हम आर्सेनल को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा जीएल में भी आप मैक्सिमम कॉम्बिनेशन आर्सेनल फेवर के ही ले जाना। तो डायरेक्ट हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले फेवरेट्स आर्सेनल की बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग आर्सेनल फेवरेट है। अभी मैं इनके ही मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ स्मॉल लीग में, यानी कि मैं सेवन प्लेयर पिक करूंगा आर्सेनल के। तो आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। एरॉन रैम्सडेल इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर के बेन वाइट, सलाइबा, गेब्रियल और जिनचेंको। अब यहाँ पे अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं आर्सेनल को करूंगा। बहुत अच्छा बर्नमाउथ के अगेंस्ट उनका क्लीन शीट का चांस है, तो मैं अभी के लिए उनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। मैं अभी सेफ्टी वाइज चारों के चारों पिक कर रहा हूँ, बट अगर आप एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जाना चाहते हैं ओडिगार्ड या झाका में किसी एक को, तो आप यहाँ पे किसी एक डिफेंडर को सेक्रीफाइस कर सकते हैं। उस केस में आप सलाइबा या वाइट में किसी एक को सेक्रीफाइस कर लेना। बाकी गेब्रियल मस्ट पिक रहेंगे, हेडर में बहुत ज़्यादा सॉलिड है, डिफेंसिव वाइज पासेस वाइज अच्छे हैं और जिनचेंको लेफ्ट साइड से दोनों ही मैचेस में बहुत इंप्रेसिव लगे हैं, कभी भी इस पोजीशन से गोल असिस्ट कर सकते हैं। तो इन दोनों को तो ड्रॉप करने का मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। आप सलाइवा वाइट ओवरऑल इन दोनों ने भी अच्छा किया, लेकिन अगर आपको किसी एक को ड्रॉप करना ही है इन दोनों में अपने अकॉर्डिंग ड्रॉप कर लेना। दोनों हेडर में सॉलिड है, डिफेंसिव वाइज दोनों इक्वल है, तो यहाँ पे थोड़ा मुश्किल होगा इन दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पाना। तो अभी वैसे तो मैं शायद गेब्रियल जिनचेंको और व्हाइट को अपनी थर्ड प्रायोरिटी दूँ, बट आप यहाँ पे सलाइवा को भी पिक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं चारों के चारों ही डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। थॉमस पार्टी डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। ग्रेनेट झाका पिछले मैच में ना इन्होंने एक गोल और एक असिस्ट प्रोवाइड किया था, ऑल्दो हर मैच में गोल असिस्ट नहीं मारेंगे, लेकिन जो पिछले मैच में गोल असिस्ट मारा उस वजह से इनका सिलेक्शन काफी ज्यादा हाई हो गया है। बट स्टिल मैं अभी के लिए इनको रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि हर मैच में गोल असिस्ट मारने वाले प्लेयर नहीं है, डिफेंसिव मिडफील्डर है, इनका काम है डिफेंसिव स्टेबिलिटी देना और पासेस बना के आगे के एरियाज में बॉल प्रोग्रेस करना। तो गोल असिस्ट मार जाओ कभी कभी होता है, तो अभी के लिए मैं झाका को भी पिक नहीं कर रहा हूँ। अब मैं आपको तीन मस्ट पिक प्लेयर बताता हूँ, गेब्रियल मार्टिनेली, गेब्रियल हिसूस और बुकायो साका। I think ये तीनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए। मार्टिनेली अभी तक रेड हॉट फॉर्म में दिखे हैं, स्टार्टिंग दोनों ही मैचेस में मार्टिनेली ने स्कोर किया है, तो इनको तो मस्ट पिक करेंगे ही। गेब्रियल हिसूस न्यू साइनिंग है यहाँ पे और इन्होंने भी सेकंड वाले मैच में दो गोल और दो असिस्ट प्रोवाइड कर दिया और काफी कुछ एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस सीजन की गेब्रियल हिसूस हो सकता है आपको गोल्डन बूट की रेस में भी दिखाई दे, तो गेब्रियल हिसूस भी मस्ट पिक है। ऑल्दो साका का सीजन स्टार्ट उतना अच्छा नहीं रहा, गोल असिस्ट नहीं आया, लेकिन ओवरऑल साका का भी बहुत बड़ा रोल है आर्सेनल में, तो मेरे अकॉर्डिंग साका भी मस्ट पिक रहेंगे, कभी भी ये गोल असिस्ट कर सकते हैं। तो मैं इन तीनों को तो श्योरली पिक करने वाला हूँ। और पिछले सीजन साका पेनल्टी लेते थे लेकिन अब हिसूस आ गए, तो I think इन दोनों में फिफ्टी फिफ्टी है, कोई एक पेनल्टी भी ले सकता है। तो मैं गेब्रियल हिसूस, मार्टिनेली और बुकायो साका इन तीनों को पिक करके चल रहा हूँ। अब एक प्लेयर है ओडिगार्ड नाम का, प्लेयर अच्छा है लेकिन स्टार्टिंग दो मैचेस में ज्यादा फैंटेसी पॉइंट नहीं दिए। क्लब कैप्टन है आर्सेनल का, गोल असिस्ट कर सकता है, चांसेस क्रिएट करेगा, कॉर्नर किक फ्री किक भी लेता है। तो आपको किसी एक प्लेयर पे अटैकिंग मिडफील्ड में या मिडफील्ड में पॉइंट लेना है, ओडिगार्ड हो सकता है। उस केस में आप व्हाइट या सलाइवा में किसी एक को ड्रॉप करके चाहे तो ओडिगार्ड को पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं चारों डिफेंडर और ये तीन अटैकर साका, हिसूस और मार्टिनेली ले आ रहा हूँ। अगर आप व्हाइट या सलाइवा में किसी एक को ड्रॉप करते हैं, आप चाहे ओडिगार्ड को पिक करके चल सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी मैंने पेनल्टी का बता दिया था, साका या हिसूस में कोई एक पेनल्टी लेने वाला है और ये तीन साका, हिसूस और मार्टिनेली कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग में। अपोनेंट पे आने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन कर लेना है मेरे Telegram Channel से। इसके साथ ही एक चीज और, आप यूट्यूब चैनल भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट बमौत की। तो जो बमौत के लिए पिछले सीजन में चैंपियनशिप में बहुत ज्यादा गोल मारने वाले प्लेयर थे डोमिनिक सोलंकी, वो इस मैच में डाउटफुल है। अगर खेलते हैं ठीक है, नहीं खेलते तब भी बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग पूरे मैच में जो है बमौत बस पार्क ही करने वाली है। बस ये डीप डिफेंडिंग करेंगे, काउंटर में हिट करने की कोशिश करेंगे आर्सेनल को, जैसा इन्होंने मैन सिटी के अगेंस्ट खेला था। तो बमौत के लिए हम देखते हैं, ट्रेवर्स इनके गोलकीपर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे बिकॉज आर्सेनल बहुत ज्यादा अटैक करेगी, तो ये हमें अच्छे सेव्स करके दे सकते हैं। गोलकीपर मैं बमौत के ट्रेवर्स को ही पिक करके चल रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलेंगे लमा, मैफम और कैली, इनके तीन सेंटर बैक हैं। सिर्फ ये तीन प्लेयर आपको डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे फैंटेसी में। मैं अभी के लिए तीनों को ही रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आर्सेनल इनको थ्रैश करती है, तीन चार गोल मारती है, इसमें से कुछ कुछ प्लेयर टेन से भी कम, कुछ कुछ नेगेटिव में भी पॉइंट दे सकते हैं, तो मैं डिफेंडर एक भी नहीं ले जा रहा हूँ।
मैं मिडफील्ड से दो मस्ट पिक प्लेयर बता दूं, एक है फिलिप बिलिंग जो पिछले सीजन गोल असिस्ट भी बहुत मारे इसने चैंपियनशिप में और ये डिफेंसिव वर्क भी करता है। ऑल्दो प्रीमियर लीग में बहुत ज्यादा गोल असिस्ट नहीं आएंगे लेकिन डिफेंसिव वर्क करेगा, तो मैं बिलिंग के साथ जा रहा हूँ और मैं पियर्सन के साथ भी जा रहा हूँ। लास्ट दो मैचेस में अच्छे डिफेंसिव पॉइंट पियर्सन ने दिए हैं, तो मैं अभी के लिए मिडफील्ड में इन दोनों को श्योरली पिक करने वाला हूँ। स्मिथ और जेमोरा जो इनके विंग बैक्स है ना, ये दोनों डिफेंस सेक्शन में नहीं मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। दोनों अच्छे प्लेयर हैं, दोनों डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क कर सकते हैं। इन दोनों में मेरी पहली चॉइस जेमोरा रहेंगे, सेकंड स्मिथ रहेंगे, क्योंकि जेमोरा गोल असिस्ट भी मार के आए हैं लास्ट सीजन और ये टैकलिंग इंटरसेप्शन वाइज भी अच्छे हैं, बट आप चाहे तो स्मिथ को भी ले सकते हैं। अभी के लिए मैं जेमोरा के साथ गया हूँ, बट यहाँ पे आप स्मिथ के साथ भी जा सकते हैं। लुइस कुक भी कुक भी अच्छा प्लेयर है, गोल असिस्ट भी कर सकता है, डिफेंसिव वर्क भी दे सकता है, लेकिन सबको पिक कर पाना पॉसिबल नहीं है। इन केस अगर पियर्सन नहीं खेलते तो मैं लुइस कुक के साथ चले जाऊंगा। टावर्नियर इनकी न्यू साइनिंग है, अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेगा, अभी तक दोनों मैचेस में फ्लॉप रहा, तो लॉन्ग टर्म में देखेंगे, अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। केफर मूर इनका मेन स्ट्राइकर होगा अगर सोलंकी नहीं खेला, हेडर में बहुत सॉलिड है, पहले विला वाले मैच में गोल मारा है, तो अगर आप श्योर हैं कि बमौत एक आध गोल निकाल लेगी और मूर का कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन रहेगा, देन ओनली आप पिक करना। अगर आपको कंफर्म है कि बमौत गोल स्कोर नहीं कर पाएगी, मूर को पिक मत करना, बिकॉज विदाउट गोल असिस्ट ये ज़्यादा पॉइंट नहीं देने वाले। तो ये बमौत की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी मैंने बता दिया पेनाल्टी इनकी सोलंकी लेते थे, सोलंकी है नहीं, मे भी हो सकता है मोर पेनाल्टी में दिख जाए, इस वजह से शायद आप इनको प्रायोरिटाइज कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैंने पिक नहीं किया क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आर्सेनल क्लीन शीट यहाँ पे रख लेगी। फिलहाल मैं अभी के लिए अपनी प्रिडिक्शन बताऊँ तो मेरी प्रिडिक्शन इस मैच में एक टू नील या एक थ्री वन आर्सेनल विक्ट्री की रहेगी। आर्सेनल यहाँ पे एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने ट्रेवर्स लिए हैं जो बमौत के हैं। मैंने आर्सेनल के अभी के लिए चारों डिफेंडर पिक कर लिए हैं। मैंने साका लिया, गेब्रियल हिसूस लिया और मार्टिनेली लिया। आपको अगर ओडिगार्ड लेना है या ग्रेनेट झाका लेना है तो आप सलाइबा या व्हाइट में किसी एक को ड्रॉप करके ओडिगार्ड या झाका में किसी एक को पिक कर सकते हैं। बाकी यहाँ मैंने बिलिंग, पियर्सन और जेमुरा को लिया। जेमुरा वाले प्लेस में जो आप इनका राइट बैक है, राइट विंग बैक है, स्मिथ या कुक में किसी एक के साथ जा सकते हैं। आपको लगता है केफर मूर गोल वगैरह कर देंगे तो आप जेमुरा हटा के उनको फॉरवर्ड में पिक कर सकते हैं। फिलहाल सेफ कैप्टनसी ऑप्शन हिसूसी रहेंगे। वाइस कैप्टनसी में मार्टिनेली बहुत अच्छी फॉर्म में टॉप ऑप्शन रहेंगे। बुकायो साका भी अच्छे ऑप्शन है। डिफेंस से जिनचेंको है, बट अभी के लिए मैं साका या मार्टिनेली में ही वाइस कैप्टन अपना सिलेक्ट करूंगा। हल्के रिस्क टेकर है ना आप, आप मार्टिनेली को कैप्टन करके साका या हिसूस को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच में अगर आपने सिटी वाला देखा होगा, बमौत ने अर्लिंग हॉलैंड को आइसोलेट कर दिया था, इस वजह से उनका गोल नहीं आया था, लेकिन जो उनके आसपास के प्लेयर थे ना उन लोगों का गोल असिस्ट आ गया था, क्योंकि सारे डिफेंडर की अगर नजरें मेन स्ट्राइकर पे तो आसपास स्पेसेस छूट जाते हैं, उस वजह से जो आसपास वाले विंगर्स होते हैं वो गोल असिस्ट कर जाते हैं। तो आप यहाँ पे हल्का रिस्क लेना चाहे ले सकते हैं, बट फिलहाल सेफ्टी वाइज मैं हिसूस को ही कैप्टन कर रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी में साका और Martinelli best vice captaincy option रहेंगे। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद कैप्टन वाइस कैप्टन आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो मेरे Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।